मैं अभी बैक स्पेस प्रेस करना चाहता हूँ, प्रेस नहीं हो रहा है। मैं एंटर प्रेस करना चाहता हूँ, ये भी नहीं हो रहा है क्योंकि एंटर भी मैंने ब्लॉक किया है। इवन मैं कंट्रोल एस बटन प्रेस कर रहा हूँ, ये भी नहीं हो रहा है। मैं फाइल को सेव भी नहीं कर पाऊंगा। अब आपको जो भी की डिसेबल करनी है उसके लिए आपको छोटे कोड लिखने हैं। जैसे आपको एंटर की डिसेबल करनी है तो आप एंटर लिखोगे, एंटर के आगे विदाउट स्पेस।
अरे सुन ना, कल मैं एक जॉब इंटरव्यू के लिए गई थी और उन्होंने मुझे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में पैराग्राफ टाइप करने दिया था।
हाँ बोल ना।
और पता है, मैं टाइप तो कर पा रही थी बट बैक स्पेस प्रेस नहीं हो रहा था। इतनी बड़ी कंपनी है, keyboard कैसे खराब दे दिया?
अरे तो उन्होंने बैकस्पेस की को बंद करके रखा होगा बुद्धू।
बैक स्पेस की बंद भी होता है, लेकिन कैसे?
जी हाँ दोस्तों, आपके मन में भी ये सवाल टिक टिक कर रहा होगा कि भाई keyboard के ऊपर ये बैक स्पेस की किस तरह से बंद की रहेगी, कैसे करते हैं लोग ये, तो जानने में इंटरेस्ट हो तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। और इतना ही नहीं, एक और सिनेरियो बता देता हूं। जैसे आपके घर में आपका laptop या computer बच्चे यूज़ करते हो और आपको लगता है कि यार इनसे डिलीट की या शिफ्ट डिलीट की प्रेस हो गई कहीं गलती से, तो पूरा का पूरा डेटा मतलब जो भी फाइल सिलेक्टेड है वो डिलीट हो जाएगी। ऐसा अगर आपको लगता है तो आप शिफ्ट डिलीट की डिलीट की को टेम्पररी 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 ब्लॉक कर सकते हैं, टेम्पररी बंद कर सकते हैं। कैसे, ये भी हम देखेंगे इस वीडियो के अंदर। तो चलिए, मैं सतीश कंप्लीट Technology चैनल पे आप सबका स्वागत करके शुरू करते हैं। तो जैसे इंट्रो पार्ट में मैंने आपको कहा है कि भाई हमें बैक स्पेस की या फिर एंटर की या फिर कंट्रोल एस बटन या फिर डिलीट की, शिफ्ट डिलीट की, ऐसे अलग-अलग कीज़ बंद करनी है। ये सारी कीज़ हम बंद कर सकते हैं, keyboard के ऊपर कोई भी की बंद कर सकते हैं। हालांकि keyboard के ऊपर ये बंद होगी लेकिन माउस से एक्शन होगी, याद रखिए। माउस से राइट क्लिक करके डिलीट हो सकता है, मैं डिलीट करूंगा तो, लेकिन keyboard से बंद करनी है हमें। गलती से keyboard पे डिलीट बटन प्रेस होता है तो डिलीट होता है ना भाई, शिफ्ट डिलीट प्रेस हो गया तो परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो इसके लिए हमें करना क्या है, पहले मैं आपको डेमो दिखाता हूँ, हमेशा पहले डेमो देख लीजिए। यहाँ पे देखिए ब्लॉक कीज नाम का एक मैंने प्रोग्राम बनाया है, मैं इसे रन करूँगा। ये छोटा सा प्रोग्राम है, इसमें कोई कोडिंग नहीं ज़्यादा, सिंपल सा कोड है एक, बस वही कर लो, मैं बताऊंगा आपको, डोंट वरी। यहाँ पे ब्लॉक कीज पे डबल क्लिक करो। अब मैंने डबल क्लिक किया, अब मैं यहाँ पे नोटपैड स्टार्ट करके आपको दिखाता हूँ। तो मैंने यहाँ पे नोटपैड स्टार्ट किया और मैं लिख रहा हूँ हेलो how are you, लेकिन मैं अभी बैक स्पेस प्रेस करना चाहता हूँ, प्रेस नहीं हो रहा है। मैं एंटर प्रेस करना चाहता हूँ, ये भी नहीं हो रहा है क्योंकि एंटर भी मैंने ब्लॉक किया है। इवन मैं कंट्रोल एस बटन प्रेस कर रहा हूँ, ये भी नहीं हो रहा है। मैं फाइल को सेव भी नहीं कर पाऊंगा कंट्रोल एस से। मैं फाइल में जाकर सेव कर सकता हूँ लेकिन कंट्रोल एस से नहीं कर सकता हूँ क्योंकि ये की मैंने बंद की है। कंट्रोल एस ऐसे कंबाइन की भी आप बंद कर सकते हैं। साथ में मैं यहाँ पे इस फाइल को सिलेक्ट करता हूँ, keyboard पे डिलीट बटन प्रेस करता हूँ, ये भी डिलीट नहीं हो रही है। शिफ्ट डिलीट प्रेस करता हूँ, ये भी नहीं हो रहा है। तो ये सारी कीज़ बंद हो चुकी है ये ब्लॉक की प्रोग्राम रन करने की वजह से। अब ये प्रोग्राम कैसे बनाए वो तो देखेंगे, लेकिन इसे बंद कर दो पहले, क्योंकि ये अगर ऑन है तो भाई मैं बैक स्पेस या कुछ नहीं कर पाऊंगा ज़्यादा, तो मैं यहाँ पे इसे पहले बंद कर देता हूँ। यहाँ पे नोटिफिकेशन में आना है, जो प्रोग्राम चालू किया है मैं नोटिफिकेशन से बंद करूँगा। यहाँ पे एच नाम का ये प्रोग्राम मुझे दिखाई दे रहा है, एच यानी कि ऑटो हॉट की का ये प्रोग्राम है। राइट क्लिक करूँगा, मैं इसे एग्जिट करूँगा। ओके, अब मैं यहाँ पे दिखाऊंगा आपको, ये देखिए बैक स्पेस चल रहा है, कंट्रोल एस प्रेस करता हूँ, सेव का डायलॉग बॉक्स भी आ रहा है, सब कुछ चलेगा अभी, सब कुछ चलेगा, डिलीट भी होगा, शिफ्ट डिलीट भी होगा। अब ये मैंने बनाया कैसे, सवाल ये आता है और यही आपको सीखना है। तो सबसे पहले करना क्या है, आपको गूगल पे जाना है और गूगल पे आपको सर्च करना है ऑटो हॉट की। क्या सर्च करना है, ऑटो हॉट की। ये देखिए ऑटो हॉट की, ये सबसे पहले लिंक आपके सामने आ रही है। इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा और क्लिक करने के बाद यहाँ से मुझे इसे डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड कीजिए ऑटो हॉट की, एक छोटा सा सॉफ्टवेयर है, ओके। और यहाँ पे डाउनलोड करंट वर्जन पे क्लिक करके इसे डाउनलोड कीजिए। देखिए डाउनलोड करते ही ये लेफ्ट बॉटम कॉर्नर में आपको यहाँ पे दिखाई देगा और डाउनलोड करने के बाद इस पर क्लिक करके इसे रन कीजिए। रन कीजिए, एक पॉपअप आएगा, यस कीजिए। जैसे ही इसे रन करोगे आप, ये ऑलरेडी मेरे पास इंस्टॉल है, उसने बोला है कि अपग्रेड करना है, यस अपग्रेड टू नया वर्जन, और मैं यहाँ पे रीलोड करूँगा क्योंकि मेरे पास पहले से इंस्टॉल था, आपके पास इंस्टॉल के लिए ऑप्शन आ जाएगा। और यहाँ पे आप देखेंगे ऑप्शन आ चुका है, ऑटो हॉट की रन हो चुकी है, रन ऑटो हॉट की, ये रन करके रखेंगे, इस तरह से स्क्रीन आएगी। चलिए ठीक है, इसे क्लोज कर दीजिए। अब आपने ऑटो हॉट की इंस्टॉल कर लिया, अब आपको करना क्या है, नेक्स्ट स्टेप आपको नोटपैड स्टार्ट करना है। यहाँ पे मैंने नोटपैड स्टार्ट किया है। अब आपको जो भी की डिसेबल करनी है उसके लिए आपको छोटे कोड लिखने हैं। जैसे आपको एंटर की डिसेबल करनी है तो आप एंटर लिखोगे, एंटर के आगे विदाउट स्पेस ये दो बार कोलन ऐड करोगे, इस तरह से कोलन, शिफ्ट बटन प्रेस करके आता है ना, वो सेमी कोलन नहीं है, ये वाला नहीं, कोलन। तो शिफ्ट करके आप इसे इससे दो बार प्रेस कीजिए और आगे लिख दीजिए रिटर्न। इतना लिख दीजिए, ये की ब्लॉक होने वाली है, लेकिन इस प्रोग्राम को सेव करने के बाद। वैसे मुझे डिलीट बटन ब्लॉक करना है तो मैं डिलीट के लिए इस तरह से लिखूंगा रिटर्न। अगर मुझे कोई दो की एक साथ ब्लॉक करनी है, जैसे कंट्रोल और एस ब्लॉक करना है, तो कंट्रोल और स्पेस देके एंड, फिर स्पेस देके मैं लिखूंगा एस, और उसके बाद मैं यहाँ पे दो बार विदाउट स्पेस दो बार कोलन ऐड करना है इसके बाद, और यहाँ पे उसके बाद रिटर्न लिखूंगा मैं। दिखाई दे रहा है आपको क्या क्या लिखना है। ऐसे आप कोई भी की ब्लॉक कर सकते हैं, आपको जितनी भी की ब्लॉक करनी है, जैसे शिफ्ट और डिलीट करनी ब्लॉक, तो शिफ्ट स्पेस एंड स्पेस और डिलीट, और उसके बाद कोलन और यहाँ पे रिटर्न। तो जितनी की आपको ब्लॉक करनी है, बैक स्पेस करनी है, चलो बैक स्पेस भी ऐड कर देते हैं। ओके, तो मैंने सारी की लिख दी, आपको जो की ब्लॉक करनी वो लिख दो, और उसके बाद इस फाइल को सेव करो, कंट्रोल एस सेव करो। और इसे सेव करते समय ध्यान रखना है कि भाई ये ऑटो हॉट की का प्रोग्राम बने, तो इसीलिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, नाम लिखेंगे इस फाइल का, मैंने नाम रखा ब्लॉक कीज करके, ऐसा कुछ प्रोग्राम का नाम लिख देता हूँ, और डॉट ब्लॉक कीज डॉट आगे क्या कर रहा हूँ, ए एच के लिखना है आगे, ऑटो हॉट की, ये एक्सटेंशन लिख देना है। इस फाइल को आप सेव कर दो, मैं इसे डेस्कटॉप पे सेव कर रहा हूँ। चलो सेव कर दिया मैंने। यहाँ पे मैं मिनिमाइज कर देता हूँ इसे, आप देखेंगे डेस्कटॉप पे ब्लॉक कीज नाम का ये प्रोग्राम आ रहा है। अब बात आती है इसे मैंने ऐसा आइकॉन कैसे असाइन किया, ये ज़रूरी नहीं आइकॉन असाइन करना, आप करना चाहते हो तो कर सकते हैं। राइट क्लिक करके इसका शॉर्टकट बनाओ, सेंड टू क्रिएट डेस्कटॉप शॉर्टकट और इसके लिए आप आइकॉन असाइन करो। राइट क्लिक करो इस फाइल के ऊपर, यहाँ पे प्रॉपर्टीज में जाओ और यहाँ पे आपको चेंज आइकॉन मिलेगा। शॉर्टकट बनाएंगे तो ही आप इसका आइकॉन चेंज कर पाएंगे, याद रखिए। तो वो ज़रूरी है नहीं है, वो आपके ऊपर है। फिलहाल ये आपके पास प्रोग्राम आ चुका है। इस प्रोग्राम को जैसे ही आप रन करोगे, ये देखिए, ये प्रोग्राम को मैं रन करूंगा, डबल क्लिक करके रन करूंगा। अगर इसमें कोई एरर नहीं है तो डायरेक्टली रन होगा। अगर आपने कोडिंग में कुछ एरर किया है तो वहाँ पे एरर दिखाई देगा कि भाई एरर किया है आपने। और ये रन करूंगा तो नीचे एच करके नाम आपको दिखाई दे रहा है, एच ये दिखाई दे रहा है। अब मैं keyboard के ऊपर डिलीट बटन यहाँ पे प्रेस करता हूँ। सपोज मैं यहाँ पे आके इस फाइल को सिलेक्ट कर रहा हूँ, कोई भी फाइल को सिलेक्ट करो और keyboard के ऊपर डिलीट दबाओ, डिलीट नहीं होगा। शिफ्ट डिलीट दबाओ, नहीं होगा। कंट्रोल एस नहीं होगा, एंटर नहीं होगा। ओके, ये सारी चीज़ें यहाँ पे, सारी कीज़ यहाँ पे बंद हो चुकी है। और इन कीज़ को दोबारा आप चाहते हैं कि भाई नहीं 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 कीज़ वापस काम करे, तो इस यहाँ पे नोटिफिकेशन में भी जा सकते हैं आप, या फिर यहाँ पे राइट क्लिक करो इसके ऊपर और एग्जिट करो। इस प्रोग्राम को आपको एग्जिट करना होगा तभी ये कीज़ चलेगी, या फिर computer को रिस्टार्ट करो चल जाएगी, क्योंकि ये प्रोग्राम क्लोज हो जाएगा। लेकिन आपको लगता है यार computer स्टार्ट होती ही ये डिलीट की वगैरह वर्क करना ही बंद कर दे, तो आप इसको क्या करो, इसको आप स्टार्टअप में डाल दो। मैंने ऑलरेडी मेरे लर्न मोर शॉर्ट नाम के चैनल पे इसकी टिप्स डाली है। लर्न मोर शॉर्ट्स नाम का चैनल आपको पता नहीं अब तक? अरे शॉर्ट टिप्स के लिए मैंने एक चैनल नया स्टार्ट किया है, डिस्क्रिप्शन में जाइए, जहाँ पे मैं और मेरी टीम अलग अलग शॉर्ट्स की वीडियो डालते हैं Computer Tips और ट्रिक्स में मास्टर बनने के लिए। जाकर डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिए लर्न मोर शॉर्ट्स। फिलहाल इससे क्या करेंगे हम, इसका एक शॉर्टकट वापस वही करेंगे, इसका शॉर्टकट बनाएंगे या इस फाइल को ही उठाएंगे डायरेक्टली। इस फाइल को कट करेंगे यहाँ से कट, और हम जाएंगे रन कमांड के अंदर। ये देखिए रन में हम लिखेंगे शेल, इस तरह से देखिए शेल कोलन स्टार्टअप। पुराना वर्जन अगर आपके पास है विंडोज सेवन वगैरह तो आप, आप खाली स्टार्टअप लिखो, शेल कॉलम स्टार्टअप मत लिखो, राइट। यहाँ पे शेल कॉलम स्टार्टअप लिखो विंडोज़ टेन और इलेवन में, और यहाँ पे इस तरह से लिखने के बाद ये विंडो आएगा, इसमें आप पेस्ट करो उस फाइल को। अब क्या होगा, जैसे ही आप computer स्टार्ट करोगे तो ऑटोमेटिकली ये फाइल रन होगी, यानी कि ये प्रोग्राम रन होगा, ब्लॉक की, इसका ऑटो हॉट की का प्रोग्राम, और की ब्लॉक रहेगी, राइट। तो जैसे ही computer स्टार्ट करेंगे कि डायरेक्टली ब्लॉक होगी, लेकिन ये आप याद रखो कि आपने ये ब्लॉक किया है, इसे आप यहाँ से डिलीट मारो, नहीं तो बार बार computer चालू होती ही क्या होगा, वो ब्लॉक हो जाएगी। ये भी याद रखो, नहीं तो बाकी लोगों को पता ही नहीं यार, बाद में उन्होंने ब्लॉक कर दी और फिर कमेंट में लिखते हैं सर ब्लॉक कर दी, अब ये ब्लॉक हटाएंगे कैसे। <laughs> ये तो मैं बता रहा हूँ कि पहले हटाने के लिए पहले मैंने बताया कि एक तो राइट क्लिक करो यहाँ पे, अगर प्रोग्राम आप रन करते हो, ये देखिए ये वाला प्रोग्राम रन किया तो यहाँ पे राइट क्लिक करो और इसे एग्जिट यहाँ से करो, या फिर आपने अगर उसे स्टार्टअप में डाला है तो वो स्टार्टअप में से डिलीट मार दो, that's it. सारी प्रोसेस मैंने बता दी है। डेफिनेटली एक टिप्स है जो कि मुझे लगा आपके साथ एक टेक्निकल टिप्स मैं शेयर करूँ। तो भाई कैसे लगी आप कमेंट सेक्शन में बताना, लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करना। डिस्क्रिप्शन में जाइए, मेरे ढेर सारे computer के कोर्सेस है जिसमें computer हार्डवेयर का भी कोर्स है जो कि आईएसओ Certificate कोर्स है, घर बैठे बैठे सीखने का मौका है, ज़रूर चेकआउट कीजिए। और मेरे ढेर सारे और भी चैनल है उन्हें भी चेक कीजिए। फिलहाल तो मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। Bye bye.